मैंने अपनी ओर से माननीय आडवाणी से स्वयं बात की और बात करने के बाद उनसे आग्रह किया कि आप भोपाल से चुनाव लड़ें।
भोपाल में लालकृष्ण आडवाणी को चुनाव लड़ने का न्योता देने वाले बैनर धरे के धरे रह गए। आडवाणी के लिए पलक पावड़े बिछाने की मध्य प्रदेश BJP की कसरत भी बेकार गई। BJP संसदीय बोर्ड और उनकी चुनाव समिति ने फैसला लिया है कि लालकृष्ण आडवाणी गुजरात की राजधानी गांधीनगर से ही चुनाव लड़ें। आडवाणी इस वक्त भी वहीं से सांसद हैं।
गांधीनगर से श्री लालकृष्ण जी आडवाणी, बड़ोदरा से श्री नरेंद्र जी मोदी।
दरअसल आडवाणी इस बार गांधीनगर से चुनाव लड़ने के खास इच्छुक नहीं थे। सूत्रों का दावा था कि आडवाणी दरअसल Narendra Modi का गढ़ छोड़ना चाहते थे, गुजरात छोड़ मध्य प्रदेश जाना चाहते थे, जहां उनके अदम्य भक्त उनके शिष्य शिवराज सिंह चौहान का राज है, इसलिए वो भोपाल से चुनाव लड़ना चाहते थे। तो क्या आडवाणी को गांधीनगर से भीतरघात का खतरा सता रहा था? तो क्या आडवाणी को गांधीनगर के मुकाबले भोपाल ज्यादा सुरक्षित सीट लग रही थी? सूत्रों का कहना है कि BJP आलाकमान में यह स्पष्ट राय बनी कि अगर आडवाणी भोपाल से चुनाव लड़ते हैं तो संदेश गलत जाएगा, लोगों को लगेगा कि पार्टी में गुटबाजी हो रही है। हालात को मोदी बनाम शिवराज गुट के तौर पर देखा जा सकता है। वैसे भी विरोधी लगातार आडवाणी को लेकर BJP पर तंज कस रहे हैं।
मोदी जी का जो संस्कार है, बुजुर्गों का अपमान करना, अपने ही बुजुर्गों का साइडलाइन करना और पार्टी से बाहर कर देना, ये दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है भारतीय जनता पार्टी के लिए, उनके कार्यकर्ताओं के लिए।
लालकृष्ण आडवाणी पांच बार गांधीनगर से लोकसभा चुनाव जीत चुके हैं, लेकिन सूत्रों का कहना है कि अपने ही शिष्य से प्रधानमंत्री पद की सियासी जंग हार चुके आडवाणी को अब ये सीट उतनी भरोसेमंद नहीं लगती। लेकिन अब तो पार्टी का आदेश आ गया है, वो आदेश जिसे नानुकुर के बावजूद उन्हें शिरोधार्य करना ही पड़ेगा, वो आदेश जिसकी अवहेलना आसान नहीं। Vikrant Yadav, Delhi, ibn7.
BJP संसदीय बोर्ड और चुनाव समिति ने अपना फैसला सुना दिया है। सुषमा स्वराज आडवाणी जी को मनाने उनके घर पहुंच चुकी हैं। अब सबको आडवाणी जी के फैसले का इंतजार है। लेकिन गांधीनगर बनाम भोपाल की इस खींचतान को लेकर India 9 baje कुछ सवाल उठा रहा है। क्या आडवाणी को मोदी पर भरोसा नहीं है? क्या आडवाणी को गांधीनगर से भीतरघात का खतरा है? भोपाल से आडवाणी को आमंत्रण गुटबाजी का संकेत है क्या? क्या आडवाणी के भोपाल से लड़ने पर शिवराज को फायदा होगा? क्या BJP में आडवाणी की इच्छा का कोई महत्व नहीं है? चर्चा के लिए हमारे साथ हैं आरएसएस के चिंतक राकेश सिन्हा, कांग्रेस प्रवक्ता शक्ति सिंह गोहिल और जनसत्ता के संपादक ओम थानवी। आप भी सोशल मीडिया के जरिए इस बहस का हिस्सा बन सकते हैं।
आइए चर्चा शुरू करते हैं। राकेश जी, पहला सवाल आपसे। आप कृपया ये न कहिएगा कि हम लोग जहां कोई खबर नहीं है वहां खबर ला रहे हैं, बात का बतंगड़ बना रहे हैं। आपको पता है सूत्रों के हवाले से बड़े नेता ही लोग जब खबर बताते हैं कि आडवाणी जी गांधीनगर से नहीं लड़ना चाहते, भोपाल को लेकर के ज्यादा कंफर्टेबल हैं, तो शक ये पैदा होता है कि पार्टी के शीर्ष नेताओं में झगड़े तो हैं।
देखिए, मैं ये नहीं कहता हूं कि राजनीति में हर जगह हर समय हर चीज हमेशा आदर्श स्थिति में रहती है। मैं इस मान्यता के साथ बात कर रहा हूं, मैं कोई अनप्रैग्मेटिक बात नहीं कर रहा हूं। मैं जो प्रैग्मेटिक बात कहना चाह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी के सामने एक बड़ी समस्या है, क्योंकि इसके सामने कोई विपक्ष आज है नहीं। अगर विपक्ष है तो राज्यों में कुछ छोटी-छोटी क्षेत्रीय पार्टियां हैं। इसके कारण आज जो विमर्श का मुद्दा बनता है वो भारतीय जनता पार्टी के भीतर काल्पनिक युद्ध को एक मान्यता मान ली गई। भारतीय जनता पार्टी के भीतर एक युद्ध चल रहा है। इस काल्पनिक युद्ध के कारण सभी खबरें बन रही हैं। आडवाणी जी की का मन होगा भोपाल से लड़ने का, लेकिन ये सूत्र की खबर है। आडवाणी जी ने स्वयं गुजरात में जाकर कहा था मैं गांधीनगर से चुनाव लड़ना चाहता हूं। अब आडवाणी जी के उस, उस स्टेटमेंट पर विश्वास किया जाए कि सूत्र पर किया जाए। यदि मान भी लिया जाए कि आडवाणी जी वहां से चुनाव लड़ना चाहते हैं भोपाल से, तो इसमें हर्ज क्या है?
कैलाश जोशी जैसे नेताओं को आउट ऑफ टर्न बोलने,
आप व्यक्ति की अपनी इच्छा हो सकती है, इसमें यह, यह
जी, कैलाश जोशी जैसे नेताओं को आउट ऑफ टर्न ये बोलने का मौका देना, भोपाल में रातों रात आडवाणी जी के बड़े बड़े होर्डिंग लगाना, ये पार्टी के ही लोग तो कर रहे हैं ना सर।
जी। देखिए, देखिए, मैं आप, आपने बहुत जायज सवाल उठाया और इसके, इसके मीनिंग निकाले जा सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि जनता पार्टी ऐसी पार्टी है, सबसे सुरक्षित सीट मध्य प्रदेश की भोपाल है। वहां से कैलाश जोशी जी इतने वर्षों से चुनाव लड़ रहे हैं, वो अपनी सीट खाली करके ब-, काफी दिनों से कह रहे हैं आडवाणी जी यहां से चुनाव लड़ रहे हैं, और मैं नहीं तू, आज राजनीति में यह जीवित है, इसकी प्रशंसा की जानी चाहिए। आज इसका इंटरप्रिटेशन सकारात्मक इंटरप्रिटेशन होना चाहिए कि एक वयोवृद्ध व्यक्ति अपनी सुरक्षित सीट को छोड़कर बा-, पार्टी के वयोवृद्ध नेता को कह रहा है कि आइए आप चुनाव लड़िए। भोपाल में कार्यकर्ताओं की इच्छा थी और अति उत्साह में कार्यकर्ताओं ने पोस्टर लगा दिया है।
जी
इसे गुटबंदी का संकेत मानना कि भारतीय जनता पार्टी एक फेडरल पार्टी है, इसका मध्य प्रदेश इकाई अलग काम कर रहा है, गुजरात इकाई अलग काम कर रहा है, ऐसा मैं नहीं मानता हूं।
जी जी
भारतीय जनता पार्टी एक बड़े वैचारिक आंदोलन का हिस्सा है, जिस वैचारिक आंदोलन में हजारों लाखों कार्यकर्ता हैं जो रिनाउंस करके काम करते हैं, वे मुखर भले नहीं हैं, उनकी चुप्पी कभी भी इस पार्टी को ऑफ the line नहीं होने दे सकती है।
जी जी जी। आइए शक्ति सिंह जी को शामिल करते हैं। गोयल साहब, आप लोग भी ये इस खबर को एंजॉय कर रहे होंगे, लेकिन जैसा राकेश जी ने कहा कि चूंकि विरोध में सामने कोई खबर नहीं है, विपक्षी पार्टियों से खबर नहीं बन रही, तो हमारे यहां झगड़ा ढूंढ करके आप लोग अपनी खबरें बना रहे हैं। हम पर तो सब लोग मीडिया पर ब्लेम डाल देते हैं, लेकिन आप लोगों को बहुत ज्यादा खुश नहीं होना चाहिए। फाइनली आडवाणी जी गांधीनगर से लड़ रहे हैं और मैटर यही करता है, बीच में जो खबरें आई हैं उसका कोई महत्व नहीं।
देखिए, बात होती है जब नेता की तो उनसी, उनकी मानसिकता को देखना पड़ेगा आपको। ये तो अभी ट्रेलर है, आगे आप मूवी देखना क्या-क्या होता है। गुजरात का तो एक छोटा पौंड था, पौंड था, वही एक्सपेरिमेंट यहाँ पे शुरू हुआ है अभी तो।
जी।
ये Narendra Modi जी की मानसिकता है कि ऑलवेज ट्राइज टू प्रूव कि person is taller than party, और जो भी बड़े नेता है उसको इस तरह से अपमानित करो। मेरी सीधी सी बात यह है, आडवाणी जी ने कहा था कि भाई गुजरात में आप राजेंद्र सिंह राणा जैसा जो आदमी है 5 टर्म से जीतता है भावनगर से, उसकी टिकट मत काटो। राजेंद्र सिंह राणा का गुना यही था कि संजय जोशी एक आरएसएस का प्रचारक ब्राह्मण नेता पर मोदी से टकराव था, उनको सिर्फ एक घर में रुकने दिया, इसलिए आज राजेंद्र सिंह राणा की टिकट कट गई। मैं जानता हूं कि अहमदाबाद में भी हरेन पाठक की टिकट भी मोदी काटने के फिराक में है, तो नेचुरली आडवाणी जी नहीं चाहेंगे कि फिर मैं अपमानित होकर उसी स्टेट से लड़ूं। आपको मैं 2009 संजय जी याद दिलाना चाहता हूं, 2009 में इसी गांधीनगर से आडवाणी जी लड़ते थे।
जी।
देखिए आखिर वाले दिनों में गुजरात में कहीं आडवाणी जी की एक जनसभा नहीं हुई, पर घर घर पूरे परिवार को गांधीनगर में पैदल घूम के वोट मांगने पड़े, क्योंकि उस वक्त भी मोदी इनको खत्म करना चाहते थे गांधीनगर से।
जी। जी। जी।
अब बात करते हैं कि हाँ आडवाणी जी तो मान्य नेता है, तो उनके लिए वहां के भोपाल के एमपी ने सामने से बुलावा दे दिया।
जी। जी। हम्म।
तो वही बात Narendra Modi के लिए नहीं हुई। जब यूपी में लड़ना चाहते थे तो वहां पोस्टर Narendra Modi के नहीं, वहां सिटिंग एमपी के लग गए थे।
जोशी जी के लग गए ये आप।
तो जो जानते हैं पहचानते हैं Narendra Modi को, हाँ, वहां, वहां, वहां जोशी जी के लग गए और वहां जोशी जी चाहते हैं।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल जी। आपका कहना है कि ये मोदी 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 जब फैक्टर आता है। जी जी। ओम थानवी साहब, आपने दोनों पॉलिटिकल पार्टीज की राय सुन ली, आपकी क्या राय है?
अगर मोदी
BJP में नेतृत्व परिवर्तन का ये ट्रांजिशन का संक्रमण का जो काल है, ये बैडली हैंडल हो रहा है, नेचुरल प्रोसेस है, या आडवाणी जी दरअसल असंतुष्ट हैं, अनमने हैं, नाराज हैं, क्योंकि उनकी जो एक इज्जत होनी चाहिए, उनकी जो प्राइमेसी होना चाहिए, वो छिनती हुई नजर आ रही है।
देखिए, अपमान किसी को भी बहुत चुभता है, बुरा लगता है, खासकर आडवाणी जैसा कद्दावर नेता, मेरे ख्याल में सबसे बड़े नेता भारतीय जनता पार्टी में आज वो हैं। संघ भी उनका सम्मान करता रहा है, पाकिस्तान के मामले में जो भी थोड़ा बहुत दुराव कायम हुआ हो, लेकिन मोदी के साथ में ये मुश्किल देखिए उनके स्वभाव में है। दो चीजें मैं मानता हूं मोदी के मामले में बिल्कुल नकारात्मक हैं, एक उनका सांप्रदायिक ढंग का सोचना और दूसरा उनका एक तरह का एकाधिवाद, एकाधिकारवाद जो है वो अधिनायकवाद की तरफ चला जाता है, जिसको हम तानाशाही कहते हैं। और आप देखिए, पांच बैठकों के बाद में भी अगर भारतीय जनता पार्टी अपने सबसे कद्दावर नेता के सीट का फैसला न कर सके और उसी सीट का जिसका आज आपने फैसला किया है, पाँच बार आपने सूचियाँ निकलने के बाद में इतनी, और अचानक जब वो भोपाल का नाम आने लगे तब लगे कि एक संदेश, क्योंकि देखिए आडवाणी भी पुराने नेता है, वो संदेश हर बार देते हैं।
जी
होली के दिन भी उन्होंने इस बार सार्वजनिक तौर पर होली नहीं मनाई, क्योंकि लोग आएंगे, बात करेंगे, बोलेंगे नहीं, लेकिन जो आपको अर्थ निकालना है निकालें।
जी
पर मेरा मानना है कि मोदी जो हैं अब अपना विश्वास आडवाणी का वो खो चुके हैं और अब आडवाणी उनका ऐसा नहीं चाहते हैं।
बिल्कुल।
पहली सूची में अगर नाम होता वो शायद लड़ भी लेते, और अब जो भोपाल की बात उन्होंने की है, अब वो लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे वो तो बात की बात है, लेकिन ये जो चीज है वो संदेश जरूर देंगे कि मेरा अपमान है, और वो यही दे भी रहे हैं।
आपने गोहिल साहब की बात सुनी, थानवी साहब एक निष्पक्ष टीका आपके सामने रख रहे हैं, आप इस पर रिएक्ट करना चाहेंगे कि संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि मुझे ठीक से ट्रीट नहीं किया जा रहा है?
देखिए, गुजरात के, के लिस्ट की जब, जब, जब उस पर विमर्श होना था चुनाव समिति में, तब हुआ, उनको टिकट मिला। देखिए, आप एक बात मान लीजिए, चुनाव समिति ने एक मत से उन्हें अनुरोध किया, उनसे आग्रह किया, और आडवाणी जी को जितना सम्मान मिलता रहा, उन्होंने पार्टी में कई बार पार्टी की खामियों को सार्वजनिक रूप से अभिव्यक्त किया। दूसरी पार्टियां होती तो उनको बाहर कर दिया जाता, लेकिन आडवाणी भारतीय जनता पार्टी की जो परिवार की परंपरा है, जो अपना वयोवृद्ध नेता जो कहता है उसका सम्मान करो। आडवाणी जी के लोग घर गए, पार्टी अध्यक्ष घर गए, उनको मनाया, उनसे बातें की। यह जो पार्टी की परंपरा है, ये कोई आज की परंपरा नहीं है, ये दीनदयाल उपाध्याय जी के समय से ये परंपरा चल रही है और इसी परंपरा के अनुसार पार्टी फैसला लेती है। आज दुख इस बात का है कि हमारे मन में फांसीवादी और हिटलरवादी तरीका बैठा हुआ कि जब तक 10 जनपद से फैसला नहीं होगा, अरविंद केजरीवाल जब तक फैसला नहीं कर देंगे तब तक कोई फैसला नहीं होगा। अरविंद केजरीवाल का एक शब्द, एक आज बहुत से पत्रकार हैं जो अरविंद केजरीवाल का सम्मान करते हैं और भारतीय जनता पार्टी में खोट खोजते हैं। एक फैसला अरविंद केजरीवाल कर दें तो पूरी पार्टी मान जाएगी, एक फैसला सोनिया गांधी कर दे पूरी पार्टी मान जाएगी। क्या ये लोकतंत्र है?
जी राकेश जी, राकेश जी, आप आप क्योंकि जी
अब मैं एक बात याद दिलाना चाहता हूं, 1950 में कृपलानी जी और एक बात मैं कहता पुरुषोत्तम दास, एक बात एक बात मैं पूरा कर दूं, पुरुषोत्तम दास टंडन और कृपलानी जी चुनाव लड़ रहे थे, तब सोशलिस्ट पार्टी जनसंघ पार्टी की रुचि कांग्रेस में थी। आज भारतीय जनता पार्टी एक डोमिनेंट पार्टी बन गई है। स्वाभाविक है कि सभी पार्टियों की रुचि भारतीय जनता पार्टी के अफेयर्स में होगी। इसका मतलब नहीं कि भारतीय जनता पार्टी में एकाधिकारवाद हो गया है, भारतीय जनता पार्टी का पतन हो गया।
ठीक है, ज्यादा ट्रैक्शन होगा, ज्यादा ट्रैक्शन, बिल्कुल ठीक है, मान लिया आपकी बात की बड़ी पार्टी हो गई है और दावेदार है सत्ता की, तो ट्रैक्शन ज्यादा है। आपसे एक सवाल समझना चाहूंगा और संक्षेप में इसका जवाब दीजिएगा राकेश जी, क्योंकि आप संघ की तरफ से ज्यादा स्टडी और अध्ययन करते रहे, इसलिए पूछ रहा हूं। एक चर्चा है वो ये है कि पिछले कई वर्षों में जिन्ना वाले प्रकरण के बाद से आरएसएस में और आडवाणी जी में एक पक्के तरह की खटास थी, और आज अगर आडवाणी जी अपने को थोड़ा सा असहज पा रहे हैं, अनकंफर्टेबल पा रहे हैं, तो इसलिए भी कि आरएसएस ने उनको एक तरीके से अलग थलग छोड़ दिया है, उनके साथ कोई सीधा जिंदा वास्तविक संवाद नहीं है।
जी।
देखिए, मैं एक बात बता दूं कि जिन्ना प्रकरण पर मतभेद था, आडवाणी जी के ने जो भी किया उस पर संघ का और संघ के डोमिनेंट सेक्शन का मतभेद था, लेकिन वो चैप्टर क्लोज हो गया है। बाद में हम एक निष्कर्ष पर पहुंचे और उस निष्कर्ष से पार्टी और संघ परिवार एक सहमत हुआ। और जिन्ना को कभी हम सेकुलर पोस्ट 37 के बाद जिन्ना को कभी हम सेकुलर नहीं मानते, कल भी नहीं मानते थे, आज भी नहीं मानते हैं, कल भी नहीं मानेंगे, देश नहीं मानेगा, ये एक अलग बात है।
जी। जी।
लेकिन आडवाणी जी के साथ कभी संवाद बंद नहीं हुआ। संघ परिवार में सबसे बड़ी बात है कि संवाद बंद नहीं होता है। इसका एक उदाहरण मैं देता हूं कि पिछले दिनों मोहन भागवत जी ने एक बहुत अच्छी बात कही थी, आडवाणी जी की जरूरत पार्टी को है, आडवाणी जी को पार्टी में बना रहना चाहिए। अर्थात पार्टी में जो भी वयोवृद्ध नेता हैं वे कभी डंप नहीं किए जाते हैं।
ये कहने की नौबत, ये कहने की नौबत आई, यही तो बताती है कि मसले, जी, मसले थोड़े से ब्रिंक पर थे।
उनकी स्थिति सीपीएम के अच्युतानंदन की नहीं होती है। आज आडवाणी जी का कितना सम्मान है।
गोयल साहब, आज इस इस गांधीनगर भोपाल गांधीनगर भोपाल जैसी चीज को लेकर के आप प्रसन्न हो रहे होंगे, लेकिन आपके लिए भी बिल्कुल छोटा सा सवाल है।
नहीं, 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 नहीं।
मुझे ऐसा लगता है, और गलत हूं तो आप बिल्कुल असहमत हो जाइएगा, कि ट्रांजिशन के पेन से हर पार्टी को गुजरना होता है। और मैं ये कहूंगा कि BJP आज अपना ट्रांजिशन नए नेताओं की कतार के साथ ज्यादा बेहतर हैंडल कर रही है कांग्रेस पार्टी के बजाय।
देखिए संजय जी, मैं आपके सवाल के जवाब पे आऊं उससे पहले एक बात बता देता हूं। जो सिन्हा जी कह रहे थे कि डिसीजन होता है कांग्रेस अध्यक्षा का, उसके ऊपर सवाल करते थे।
जी।
कभी भी आप देखिए, इतना टेन्योर यूपीए वन टू का गया, मनमोहन सिंह जी को ये ट्वीट नहीं करना पड़ा कि मैं कुछ चाहता था और ये नहीं होने दिया।
जी।
वो डेमोक्रेसी है कांग्रेस में।
जी।
और सुषमा स्वराज जी जो कि लीडर ऑपोजिशन है, उसकी बात तो कम से कम माननी चाहिए, सुननी चाहिए।
जी जी।
वो कहती है कि उस टिंटेड लोगों को आप कर्नाटका में मत लो, पार्टी नहीं सुनती है क्योंकि Narendra Modi चाहते हैं कि ऐसे करप्ट लोगों से ही मैं जीत सकता हूं। अगर आपका वेव चल रहा है तो आप करप्ट लोगों को क्यों आपके साथ लेते हो और आपकी नेता को ट्वीट करना पड़ता है।
जी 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 जी। ठीक है, चलिए, ये ये चर्चा का विषय थोड़ा सा उधर जा रहा है।
दूसरी बात, जब आप ट्रांजिशन पीरियड की कहते हो,
जी जी हाँ।
जी जी, मैं ट्रांजिशन पीरियड पे आता हूं, आपके सवाल पे आ रहा हूं। जब बुजुर्ग भी अपने बेटे को चाबी देता है तो सामने से हंसते हंसते देता है, वो एक ट्रांजिशन होता है, वो सहज होता है। दूसरा बेटा छीन के ले लेता है कि लाओ मुझे चाहिए।
<laughs>
अब अटल बिहारी वाजपेयी जी ने आडवाणी जी को चाबी दी तो वो हुआ, वो ट्रांजिशन हुआ। यहां पे मोदी जी ने छीन के लेना चाहते हैं।
जी ठीक है,
हमारे वहां कांग्रेस में राहुल जी कोई power नहीं चाहते थे और उन्हों उनके लिए सबसे सबने सामने से कहा।
ठीक है, you made your point sir, बिल्कुल आपने अपनी बात रखी। जी थानवी साहब, जी नहीं नहीं, आपने अपनी बात रख दी सर।
अब आप गुजरात की बात भी सुन लीजिए, एक सेकंड दीजिए मुझे संजय जी, एक सेकंड दीजिए, नहीं एक सेकंड संजय जी सुन लीजिए।
जी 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 जी,
वही ट्रांजिशन गुजरात में हुआ तो केशुभाई पटेल को लात मार के जब चाबी ली उनसे छीन के मोदी ने, तब गुजरात में भी यही हालत हुई थी।
बाद में तो दोस्ती हो गई।
अभी तो ये ट्रेलर है, भाजपा और आरएसएस के नेताओं की असली पिक्चर तो आगे अपमान की देखने।
ठीक है ठीक है, you made your point sir. Thanvi साहब, sir you Your point.
होगी।
Thanvi साहब, मेरा एक सवाल है, ये वैल्यू जजमेंट अपनी जगह है, मोदी सांप्रदायिकता वगैरह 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 वगैरह, लेकिन अभी ये पार्टी जीत के लिए तैयार हो रही है, उभर रही है। ऐसे में पार्टी के बड़े नेता अपनी नाराजगियों, परेशानियों, असंतोष के कारण जो एक प्रकार का अपशकुन कर रहे हैं, ये अवॉइडेबल होना चाहिए कि नहीं BJP के लिए?
तो इसका लेकिन इसकी मुश्किल वही है जो राकेश जी कह रहे थे, उन्होंने ठीक कहा कांग्रेस के बारे में, और जो कांग्रेस के नेता कह रहे हैं मेरे ख्याल में बचाव फिजूल का है। कांग्रेस में तो ये एकाधिकारवाद है ही एक तरह की, बल्कि तानाशाही भी आप कह सकते हैं।
लेकिन ये पार्टी विथ डिफरेंस में
लेकिन भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस के रास्ते पे क्यों चल रही है?
जी।
भारतीय जनता पार्टी असल में अपने आप को दूसरी कांग्रेस में तब्दील करना चाहती है।
जी।
और वो सबक जो कांग्रेस से सीखना चाहिए, आप कांग्रेस पे आरोप लगाते हैं वो ठीक है, लेकिन आप अपने भीतर झांकिए, आप अपने भीतर वैसे ही नेता तैयार कर रहे हैं, वैसी ही तानाशाही आप उसके अंदर करना चाहते हैं कि तय कर लिया कि मैं यहां से चुनाव लड़ूंगा तो बड़ा से बड़ा नेता जो है वो उसको भी वहां से हटना पड़ेगा। ये सब कांग्रेस के लक्षण थे। भारतीय जनता पार्टी का जो अनुशासन है वो अनुशासन एक व्यक्ति का अनुशासन नहीं था, अब वो होता चला जा रहा है दुर्भाग्य से, और मेरे ख्याल में उसका सबक उनको मिलेगा या नहीं मिलेगा, लेकिन कम से कम वो कांग्रेस के पदचिन्हों पर तो चल पड़े।
हम्म जी बिल्कुल, यहां पर आप सभी मेहमानों से विदा लेने का वक्त आ गया है। इस चर्चा में शामिल होने के लिए बहुत शुक्रिया।